हेलो Students, अब एग्जाम का जो एनालिसिस है वो तो हो चुका है बंद, तो जिनका आगे एग्जाम है उन लोगों को इस टाइम पे क्या करना चाहिए? तो आप क्वेश्चंस की उम्मीद तो बिल्कुल मत करिए कि आप लोगों को अब कोई भी हूबहू क्वेश्चन देगा, तो क्वेश्चंस को तो आप भूल ही जाइए। अब जिन लोग पेपर देके आए हैं उन लोगों को यह भी पता होना चाहिए कि कितने मार्क्स उनके आ जाएं जिससे कि उनको सीबीटी 2 के लिए तैयारी स्टार्ट करें। कहीं ऐसा ना हो कि भैया उनको लग रहा है मेरा तो सीबीटी 2 होगा ही नहीं, पता चल रहा है उसका सीबीटी 2 हो भी जाएगा और उसने तैयारी ही नहीं की और सीबीटी 2 आ गया। तो ये जो क्वेश्चंस हैं ये आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे स्टूडेंट जो लोग पेपर दे के आ गए वो कह रहे हैं कि भैया कुछ थोड़ा सा हमें आइडिया मिल जाता कि लगभग कितने मार्क्स तक चीजें जाने वाली हैं, जिससे कि हम लोग अपने सीबीटी 2 की तैयारी में लग जाते, नहीं तो फिर टेक्नीशियन की तैयारी में लगे, टेक्नीशियन को एग्जाम को बहुत अच्छे से करें। हर तरीके का बच्चा है तो टेक्नीशियन की तो तैयारी वो कर ही रहे हैं, साथ में वो सीबीटी 2 में भी लग जाएंगे, इंजीनियरिंग ड्राइंग पढ़ने लग जाएंगे। तो गाइज मैं इसी पे बात करने वाला हूं बेहतरीन तरीके से आप लोगों से। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं, सबसे पहला काम तो आप ये करिए, जितनी कंट्रोवर्सीज चल रही है ना कि वो उसको गलत बता रहा है, वो उसको गलत बता रहा है, बेटा उन लोगों को कुछ नहीं जा रहा है। आप लोगों का जो बेहतरीन टाइम है ना, मैं आप लोगों से बस एक ही बात कहना चाहूंगा, मेरी कोई भी वीडियो उठा के देख लेना, कोई भी ऐसी आपको एक भी अगर वीडियो मिल जाए ना जिसमें मैंने साइंस के लिए आपसे ये ना कहा हो कि एनसीईआरटी पढ़ लेना, मैंने तो स्पेशली आप लोगों को वीडियो बना बना के दी कि भाई साहब आपको कहां से कौन सी चीजें करनी है। इन बुक्स की पूरे यूट्यूब के ऊपर मैं कह रहा हूं आपसे, पूरे यूट्यूब के ऊपर मार्क करके इन एनसीईआरटी को अगर किसी ने दिया हो आप लोगों को तो मेरे को बताओ, कोई टीचर अगर इस तरीके से आपको मार्क करके दिया हो। मैंने अपने हर बच्चे को स्टार्टिंग में ही ये मार्क करके दे दिया आप लोगों को एक एक चीज। और आज जो आज पेपर हुआ या कल पेपर हुआ, इन पेपर में जो आप क्वेश्चंस देख रहे हो, आपको लग रहा है कि कहीं और से आ रहे हैं, अरे मैं कह ही नहीं रहा, मुझे जरूरत ही नहीं है, मैं तो ये कह रहा हूं। देखिए हमेशा जो भी स्टूडेंट है या हम टीचर्स हैं, हम एनालिसिस कराने के बारे में क्यों सोचते हैं कि भाई हमारा बच्चा किसी तरीके से पीछे ना रह जाए। कोई भी टीचर जब तैयारी करा रहा था वो सोचता है कि उसका बच्चा किसी तरीके से पीछे ना रहे। तो अब जब एनालिसिस बंद हो चुका है तब भी मैं कह रहा हूं कि मेरे बच्चे को एक रत्ती डरने की आवश्यकता नहीं है। उसके पीछे एकमात्र रीजन ये है कि ये सारी की सारी चीजें जो आप लोगों को इस टाइम पे एग्जाम में देखने को मिलेंगी, और ये मैं आज से नहीं कह रहा हूं बेटा, हर रोज मैंने आप लोगों से कहा कि यहीं से क्वेश्चंस आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और इसमें कौन सी दो राय है कि हम कह रहे हैं कि नाइन्थ और टेंथ की एनसीईआरटी पढ़ लो, ये कौन सी लीगल चीज है भाई? एनसीईआरटी तो आपने सिलेबस में लिख के दिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। हम बिल्कुल बता सकते हैं, हम ये भी बता सकते हैं कि एनसीईआरटी के अंदर कौन कौन से चैप्टर्स इंपॉर्टेंट है, और ये आज नहीं, हमने बहुत पहले से भी आप लोगों को चीजें बताई हैं। तो आप उन कंट्रोवर्सीज को भूल जाइए, एनालिसिस को भी भूल जाइए, लेकिन जो सिलेबस है उसको तो आप देख सकते हैं ना, सिलेबस पे तो नजर मार सकते हैं ना कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं जो लोग पेपर दे के आए हैं कितने परसेंटेज स्टूडेंट एग्जाम दे रहे हैं। तो गाइज जैसे कि आ, कोई क्वेश्चन शेयर नहीं कर रहे, कुछ नहीं कर रहे, आ, बच्चे ने बताया कि भैया हम जिस सेंटर पे गए थे, जैसे बहुत दूर दूर सेंटर है, कुछ लोगों के बेंगलोर में सेंटर है, किसी का कहाँ पे है, तो ऐसी जगह पे तो प्रेजेंट जो है फिफ्टी परसेंट भी नहीं है, एग्जाम पे बच्चे फिफ्टी परसेंट तक नहीं पहुंच रहे हैं। इस तरीके की भी चीजें देखने को मिल रही हैं, जहां दूर दूर सेंटर्स हैं, बहुत लोग एग्जाम तक ही नहीं पहुंच पाए हैं। कुछ जगह पे जो प्रेजेंट है वो सिक्सटी परसेंट तक भी जा रही है, सेवेंटी परसेंट तक भी जा रही है। तो अगर बीस लाख बच्चा भी मान लिया जाए और सिक्सटी परसेंट भी मान लिया जाए तो बारह तेरह लाख बच्चा पेपर दे रहा है और उसमें से दो लाख बयासी हजार बच्चा सेलेक्ट होगा। तो कट ऑफ तो आप भूल जाइए कि बहुत ज्यादा तगड़ी जाने वाली है। दूसरी चीज पेपर में रीजनिंग, जैसे कि मैं आज नहीं, ये आज नहीं बता रहा हूं बेटा, ये कल वीडियो दी थी ना आप लोगों को कि एग्जाम हॉल में एंटर करने से पहले मैंने आप लोगों को यह लिख के दिया था, लिख के ये मैंने चीज आप लोगों को दी थी कि डिफिकल्ट क्वेश्चन से कभी भी नहीं लड़ना है, डिफिकल्ट क्वेश्चन से बिल्कुल नहीं लड़ना है। फर्स्ट राउंड में पजल और सीटिंग अरेंजमेंट जैसे क्वेश्चंस को नहीं देखना है। ये बात मैंने कल की वीडियो में भी आप लोगों को दी, इससे पहले भी मैं आप लोगों से बताता रहा कि आप लोगों को एग्जामिनर कुछ पजल या कुछ सीटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चंस देता है। ये आज की बात नहीं कर रहा हूं मैं, पहले से ही कह रहा हूं। और कल की आप वीडियो देख लीजिए, अभी तो कोई दो राय नहीं है, कोई भी आप वीडियो उठा के देख लीजिए। कल मैंने एक शॉर्ट वीडियो डाली थी, उसमें मैंने आप लोगों से कहा था कि डिफिकल्ट क्वेश्चंस पे अटकना नहीं है, और जब आप पेपर देख के निकलोगे तो आप यही कहोगे कि इजी टू मॉडरेट पेपर है। मैं भी दिखाऊंगा वो वीडियो भी आप लोगों को। और जब आप पेपर से निकल के आओगे आप कहोगे सारी एनसीईआरटी से ही साइंस थी, ना हीट एंड टेम्परेचर से कोई क्वेश्चन था, ना फ्रिक्शन से था, ना लीवर से था, क्योंकि वो सिलेबस में ही नहीं है। और टीचर, देखिए बात ये नहीं है आप इतना सारा पढ़ाते हो, अगर आपने एक समुद्र पढ़ा दिया और उसके बीच में एक मंदिर है तो निश्चित तौर से वो मंदिर तो कवर हो ही जाएगा। लेकिन स्मार्टनेस तो यह है कि आप पूरा समुद्र ना पढ़ा के समुद्र का एक हिस्सा पढ़ाएं और उस हिस्से में से चीजें आ जाएं। ऐसे तो मैं भी कह सकता हूं कि भैया मैंने ये सब कुछ पढ़ा दिया, अब इसमें से आया था। नहीं नहीं नहीं, वो चीज पढ़ा के, कम से कम पढ़ा के अगर आपका बच्चा चीजों को Attempt कर रहा है तो ज्यादा बेहतर है। एक बात मैं जरूर कहूंगा, ऐसी चीजें देखने को मिल रही हैं, ऐसी चीजें हो रही हैं कि क्लास नाइन्थ और टेंथ की लेटेस्ट एनसीईआरटी, अब तक क्या है हम लोग फॉलो कर रहे थे ओल्ड एनसीईआरटी, तो सब कुछ सेम है, ओल्ड और न्यू में कुछ चेंज नहीं है, बस एक दो चैप्टर्स जैसे पीरियोडिक टेबल या एक दो चैप्टर्स हटे हुए हैं, तो ऐसा ही देखने को मिला है कि न्यू एनसीईआरटी से ही क्वेश्चंस हैं, यानी कि जो चैप्टर्स हट गए हैं उनसे कम क्वेश्चंस या बहुत ही रेयरली क्वेश्चन पूछे गए हैं, मतलब वहां से क्वेश्चंस नहीं देखने को मिल रहे हैं। तो आप लोग न्यू लेटेस्ट एनसीईआरटीज को फॉलो करें, बहुत अच्छा है। और अगर आपके पास ओल्ड भी है तो कोई दिक्कत नहीं, बस आप ये देख लें कि कौन से चैप्टर हट चुके हैं, उन चैप्टर्स को कम कर दीजिए, मत देखिए ज्यादा। और बाकी तो मैंने आप लोगों को एनसीईआरटी ही कवर कराई है, बेहतरीन तरीके से आप लोगों को बताया है, तुक्के लगाने को मना किया था। बच्चों के जो Attempt हो रहे हैं बेटा, बच्चों का जो Attempt हो रहा है ना, मैक्सिमम लड़के, मैक्सिमम लड़के कह रहा हूं मैं, अस्सी परसेंट स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका Attempt पचास से कम है, पचास तक Attempt नहीं जा रहा है।
20% स्टूडेंट ही हैं जो 50 से ऊपर Attempt कर रहे हैं। और ये मान के चलिए जो ये लोग 50 से ऊपर Attempt कर रहे हैं, अगर ये सीरियस स्टूडेंट हैं और इन्होंने ज्यादा तुक्के नहीं मारे हैं तो इन सबका होना है। और इनको तो छोड़िए, अगर आप S C S T category के अंदर हैं या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर हैं तो आपका Attempt अगर 40-45 भी है ना और उसमें एक्यूरेसी है तो आप ये मान के चलिए कि आपका सिलेक्शन हो रहा है, कोई रोकने वाला नहीं है। कट ऑफ बहुत कम जाने वाली है, आप इन चीजों को छोड़ दीजिए, इन चीजों को देखिए ही मत कि कट ऑफ क्या जाएगी क्या नहीं होगी। CBT 2 की तैयारी में लगिए बेटा। और साथ साथ आप लोग जो टेक्नीशियन का आपका एग्जाम आ रहा है, अगर आपका एग्जाम है तो आप उसकी भी तैयारी करिए, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद आप सोचोगे कि अब मैं प्रिपेयर कर लूं तो फिर प्रिपेयर नहीं कर पाओगे। और सीधा सीधा मतलब है पैटर्न कुछ नहीं है, 2018 ग्रुप डी जैसे पेपर आ रहे हैं, कोई डायग्राम वायग्राम जैसे क्वेश्चंस नहीं देखने को मिल रहे हैं। तो आप अपने प्रीवियस ईयर 2018 के क्वेश्चंस जरूर से जरूर देखें, कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, वही सब चीजें हैं। और मैं तो कह रहा हूं आप लोगों को कुछ देखने की आवश्यकता ही नहीं है। आप लोग कोई भी एक मेरी गाइडेंस वीडियोस या सिलेबस डिस्कशन की वीडियो देख लो जो यूट्यूब के ऊपर पड़ी हुई है, तो मुझे कुछ बताने की आवश्यकता ही नहीं होगी। उसके पीछे रीजन यह है कि मैं ऑलरेडी जो आज एग्जाम में बोल रहे हैं बच्चे, अच्छा देखिए आपको विश्वास नहीं हो रहा होगा कि ये भैया कैसे बकवास कर रहे हैं, इतनी फालतू की चीजें बोल रहे हो, क्या सच में ऐसा है? मैं आप लोगों को कुछ नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ यूट्यूब खोल रहा हूं और मैं कल की एक छोटी सी क्लिप आप लोगों को दिखा देता हूं, आप लोग देख लीजिए। मुझे कुछ बोलने की आवश्यकता नहीं है कि मैंने क्या बोला क्या नहीं बोला। आप कल की ये जो वीडियो है आप जाके चैनल पे देख लीजिए, इसमें शॉर्ट वीडियो में भी मैंने आप लोगों को बताया है और जो लॉन्ग वीडियो है उसमें तो मैंने आप लोगों को बेहतरीन तरीके से कल बता ही दिया था कि कहां से क्वेश्चंस आने हैं। लेकिन अगर आप इस शॉर्ट वीडियो को भी देखोगे ना, यहाँ पे शॉर्ट वीडियो कहाँ आ रही है, एक मिनट गाइज, ये है आप लोगों की शॉर्ट वीडियोस। अगर इस शॉर्ट वीडियो को देखोगे आप आ, यहाँ पे एक मिनट एक मिनट, ये वीडियो इसमें देख लीजिए आप क्या बोला है, वही बात ना बोली हो तो जो आज बोल
बहुत ज्यादा बेसब्री से इंतजार था और ना सिर्फ हमें बल्कि आपको हमसे भी ज्यादा बेसब्री से इंतजार था। गाइस मेरी ओर से आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। अपने भगवान का नाम लेकर पेपर को स्टार्ट करिएगा। बहुत अच्छे से हम लोगों ने पढ़ाई की है, इतने कम टाइम में भी आप लोगों का सिलेबस कवर करवाया है। तीन तीन बार आप लोगों ने सिलेबस कंप्लीट किया है, बेहतरीन तरीके से आप लोगों का सिलेबस कंप्लीट है। मैं इस चीज का प्रॉमिस।
आप चलिए देख लीजिएगा, टाइम वेस्ट हो रहा है यहाँ पे। इस वीडियो को आप देख लीजिएगा, इसमें जो बातें मैंने बोली है ना वही आज बच्चे बोल रहे हैं कि पूरी की पूरी जो साइंस है वो एनसीईआरटी से उठी है। और आप लोगों के जो बाकी चीजें हैं वो आप लोग देखोगे तो जो चीजें आप लोगों को बताई गई हैं, जो सिलेबस आप लोगों के साथ डिस्कस किया गया है, मैं तो ये भी नहीं कह रहा हूं कि मैं अब सिलेबस डिस्कशन कुछ और करा दूंगा। देखिए अच्छाई इस बात में नहीं है कि आप सब कुछ पढ़ा के ये कहो कि सब कुछ हमारा आया, आपने कुछ चुनिंदा चीजें पढ़ाई और उसमें से सब कुछ आया, ये बहुत बड़ी चीज है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, आज जो बच्चे हैं जो भी पेपर देख रहे होंगे उन लोगों को दिख रहा होगा कि सारे के सारे क्वेश्चंस इन्हीं टॉपिक से आ रहे होंगे। रासायनिक अभिक्रिया, अम्ल और क्षार, धातु, कार्बन, तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण न्यू जो बुक है उसके अंदर नहीं है। बाकी चाहे कोशिका से रिलेटेड क्वेश्चंस हो, नियंत्रण एवं समन्वय से रिलेटेड हो, जीव जनन कैसे करते हैं, जेनेटिक्स हो, लाइट हो, ह्यूमन आई हो, इलेक्ट्रिसिटी हो, विद्युत धारा, ये बेटा आपका सिलेबस है। सिलेबस तो कायदे में ये दिया हुआ है। देखिए सिलेबस की अगर बात करें तो सिलेबस तो ये इस टाइप से हमने सिलेबस दिया है रेलवे ने, ये, ये लाइन लिख के दी है, लेकिन इस लाइन का मतलब हर टीचर अलग निकालता है। कोई टीचर कहता है कि मेरे नोट्स से ये चीजें होंगी, कोई कह रहा है कि इस बुक से होंगी, लेकिन रियल मतलब इसका यही है कि जनरल साइंस जो है, the syllabus under this साल cover physics, chemistry and science of tenth standard level, और कहीं पे सीबीएसई में लिखा हुआ है, तो सेम टू सेम चीजें आप लोगों को देखने को मिली हैं। इसलिए मैं आप लोगों से कह रहा हूं अभी भी जिनका आगे एग्जाम है बेटा, इस सिलेबस को जो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था, इस सिलेबस डिस्कशन को देख लो, नीचे मैं लिंक दे रहा हूं। आप लोगों को लगता था ना कि अट्ठारह अट्ठारह मिनट की वीडियो बना रहे हो इस टाइम पे, बेटा वही वीडियो तो कारगर है, क्योंकि उसमें मैंने एक्सप्लेन करा है और आप लोगों को समझ आएगा। पेपर के एनालिसिस तो आपने आज के देख लिए हैं, आज के बाद नहीं देखने को मिलेंगे। आपको समझ आएगा कि भैया सारे के सारे जो क्वेश्चंस हैं वो तो इनके सिलेबस डिस्कशन से रिलेटेड ही हैं। आप देख लीजिए, first in India, latest appointment, sports के अवार्ड, ऑल इंपोर्टेंट अवार्ड, कुछ चुनिंदा टॉपिक हैं, और यही टॉपिक्स की मैंने आप लोगों को करंट अफेयर्स की पीडीएफ दी। मैंने जीके की पीडीएफ आप लोगों को इसीलिए नहीं प्रोवाइड करवाई जो संविधान के नोट्स थे, हिस्ट्री के, क्यों? क्योंकि मैंने आप लोगों से बार बार कहा, पिछले दस दिन से कह रहा हूं कि अब जीके का साथ छोड़िए, जीके को सिर्फ उतना करिए जितने की जरूरत है, अदरवाइज जो आपने पढ़ रखा है बस उसी को रिवीजन करिए, बाकी चीजें पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। करंट की मैंने आप लोगों को मार्किंग करके पीडीएफ प्रोवाइड करवाई और करंट से ही ज्यादातर क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं। तो एक बार रेलवे के सिलेबस पे ही आप नजर मारिए, रेलवे का सिलेबस सब कुछ बोलता है। General awareness, current affair, science, technology, sports, culture, जो भी चीजें हैं ना, ये ये सारी की सारी चीजें करंट से कोरिलेट करके ही पूछी जाती हैं। और यही बातें आज कोई नई नहीं बोल रहे हैं, हम लोग पहले से ही बोलते आ रहे हैं। तो बेटा अब बात कर लेता हूं मैं कि आप लोग आगे जो एग्जाम दे रहे हो उन्हें कितना Attempt करना चाहिए या नहीं। देखिए भाई गाइस, सीधी बात है, ये कोई डिसाइड नहीं कर सकता है कि कितना Attempt करना चाहिए, क्योंकि आपके पेपर पर डिपेंड करेगा, आपकी तैयारी पर डिपेंड करेगा। अब मान लेते हैं आपका पड़ोसी जो है वो पचास ही Attempt कर पाया, ठीक है, लेकिन आपकी तैयारी अच्छी है, आपने साठ Attempt कर दिए, इसमें कौन सी गलत बात है? आप ये थोड़ी कि आप बेकार कर दिए, जब आपकी तैयारी अच्छी है तो आपने अच्छा Attempt करेंगे ना। मैं तो आप लोगों को सच बताऊं तो मैं अगर हंड्रेड का पेपर आता था ना तो कभी नाइंटी थ्री Attempt कर रहा हूं, कभी नाइंटी फोर, और मार्क्स भी आ रहे हैं, ऐसा नहीं है बेटा कि मार्क्स नहीं आ रहे हैं, मार्क्स भी आ रहे हैं, लेकिन आप लोगों को पता होना चाहिए कि किस तरीके से Attempt करना है। तो मेरे अकॉर्डिंग इस टाइम पे अभी तक जो लोग Attempt कर रहे हैं वो लगभग 50 के आसपास कर रहे हैं, ठीक है। अगर वो एक्यूरेसी के साथ कर रहे हैं तो ये Attempt भी अच्छा है, अदरवाइज आपको पूरी कोशिश करनी है कि पहले राउंड में 45-50 क्वेश्चंस हो जाएं और डिफिकल्ट किसी भी क्वेश्चंस पे आपको अटकना नहीं है। अगर आप अटक गए तो आपका काम तमाम है, उस चीज पे अटकना नहीं है। और कोशिश करें कि आप कम से कम 60 के आसपास आंकड़ा टच कर लें, कम से कम मैक्सिमम। ये नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूं बेटा जब आपकी औकात ही नहीं है और आप 60 टच कर जाओ। आप लोग अगर घर पे तैयारी कर रहे थे, टेक्स्ट बुक या बाकी टेस्ट लगा रहे थे, आपने हमारी VIP GURU G official application पे भी गए होंगे आप लोग, तो आप लोगों ने देखा होगा कि वहां पे मैंने जो आप लोगों को टेस्ट प्रोवाइड करवाए हुए हैं वो सारे के सारे एनसीईआरटी बेस्ड। अच्छा ये बताइए, ये तो हमने कोई नए तरीके से तो किया नहीं है। आपको लग रहा होगा कि भैया ये हमने नया बना दिया, ये आज नहीं बनाया ना। अगर आप कोर्स में जाएंगे, जो ALP वाले स्टूडेंट हैं, आप देखिए हमने इनमें कोर्स में क्या कराया है। कहीं पे किसी ने अगर इस तरीके से आपको प्रोवाइड कराया हो तो बताइए। यहाँ पे आइए, ये देखिए एनसीईआरटी, इस पे मैंने क्लिक किया। अब इस एनसीईआरटी पे आइए, physics class ninth and tenth exemplar and questions, ninth NCERT motion का इजी लेवल टेस्ट, मोशन का दूसरा test, force and laws of motion, motion, gravitation, work and energy और साउंड, साउंड का दूसरा टेस्ट, लाइट का टेस्ट, लाइट का मॉडरेट लेवल टेस्ट, लाइट का तीसरा test, human eye test, electricity के टेस्ट, मैग्नेटिक इफेक्ट, ये सब कुछ हमने एनसीईआरटी बेस्ड बनवाया हुआ है। केमिस्ट्री भी आप लोग देख सकते हैं और बायो भी आप देख सकते हैं। ये सब कुछ मैंने एनसीईआरटी बेस्ड बनवाया हुआ है। तो मैं कैसे कह दूं कि मेरे बच्चे का पेपर अच्छा नहीं हुआ होगा? हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ लिख के कहता हूं कि हमारे बच्चों ने जिन्होंने भी फॉलो किया, जिस टाइम पे लोग ये कह रहे थे कि एनसीईआरटी पढ़ भी नहीं पाओगे, उस टाइम पे हमारे बच्चों ने आ, ये सारे के सारे चैप्टर्स जो हैं आप जो देख रहे हैं, इन सारे के सारे चैप्टर्स के टेस्ट भी लगाए और इनको हमने पढ़वाया अपने सिलेबस में। हमारा कोई भी टारगेट उठा के देख लीजिए, मैं कह रहा हूं कोई भी एक टारगेट की बात नहीं कर रहा हूं बेटा, मैं कह रहा हूं कोई भी टारगेट उठा लीजिए आप, और उस टारगेट को जब आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इनके तो हर टारगेट में, हर टारगेट के अंदर एनसीईआरटी थी और ये कोई दो राय नहीं है। आप उठाइए, देखिए टारगेट डे नौ और दस को अगर मैं देखूं, टारगेट डे लास्ट टारगेट है ये, चलिए इस टारगेट को देख लेते हैं, लास्ट नहीं है सेकंड लास्ट है। इसमें एनसीईआरटी इंक्लूड है या नहीं है? आज कोई नई नहीं कराना है हम बेटा, यहाँ पे देख लीजिए आप। और हर जगह मैंने करंट अफेयर्स को भी इंक्लूड किया है आप लोगों का। यहाँ पे देखते हैं, ये इस चीज को छोड़िए, ए पैंतालीस टारगेट डे का संग्राम, ये ये देखिए यहाँ पे साइंस देखिए जरा क्या है, class tenth NCERT chapter number one रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण।
चैप्टर नंबर 8 जीव जनन कैसे करते हैं, chapter number 2 acid and base, ये सारे के सारे चैप्टर्स के हमने मार्किंग पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड करवाया आप लोगों को। हमने इन सारी की सारी चीजों को, जो भी ये चीजें हैं, इनके लेक्चर्स प्रोवाइड करवाए, हमने इनके टेस्ट आप लोगों को प्रोवाइड करवाए। अब बताइए, जब यहीं से क्वेश्चंस आ रहे हैं और आपने इतना सब कुछ कर लिया, आपने इसके कॉन्सेप्ट भी समझ लिया, इसको थ्री डी में भी समझ लिया, सारे क्वेश्चंस नहीं करके आओगे तो क्या है? मैं कह रहा हूं सारे भी नहीं करके आ रहे हो आप, 80% कर आइए, 70% कर आइए, तब भी आपका सिलेक्शन होगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपने फालतू नहीं पढ़ा है। इतनी मोटी किताब में से इतना सा आना, और उसी एक, एक आदमी पढ़ रहा है इतना सारा और उसमें से इतना सारा, और एक आदमी इतना पढ़ रहा है उसमें से इतना आ रहा है, किसके ज्यादा चांसेस हैं? एक तो इसके बंदे के दिमाग पर भी कम लोड पड़ा, ठीक है, और वो सेलेक्टेड चीज पढ़ के गया तो उसके ज्यादा चांसेस है मार्क्स लाने के, क्योंकि उसने कम चीजें पढ़ी हैं और वो चीजें पढ़ी हैं जो आपके एग्जाम में आने वाली हैं। आज भी कह रहा हूं, ग्रुप डी के लिए भी जैसे पहले आप लोगों को गाइड किया था, सेम टू सेम आप लोगों को बेहतरीन वे में गाइड करेंगे और एक से एक बेहतरीन रिजल्ट जैसे पहले आए हैं वैसे ही। हमारे पहले रिजल्ट क्यों थे? सिर्फ इसी बेस पे थे कि हम लोगों ने सिर्फ वो चीजें पढ़ाई। देखिए, सिलेबस को समझना ही सबसे बड़ी कला है। अगर आप लोगों ने सिलेबस को सही से समझ लिया ना, तो आपको किसी exam analysis की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं बार बार कहता था आप लोगों से, सिर्फ कॉन्सेप्ट पे ध्यान दो, ज्यादा बड़े क्वेश्चंस पे मत लिपटो, क्वेश्चन आएगा तब भी नहीं होगा। और अभी भी मैं कह रहा हूं, सीटिंग अरेंजमेंट, पजल, इनसे क्वेश्चंस आएंगे, एग्जामिनर डालेगा और कुछ बेवकूफ बच्चे वहां लिपटेंगे। समझ आ रहे हो? तो ज्यादा लिपटना नहीं है, आप एक्यूरेसी के साथ 50-60 Attempt कर रहे हैं, बहुत अच्छे से आप लोगों का एग्जाम निकल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो गाइज I hope कि आप लोगों की बात समझ आई होगी। नीचे मैं वीडियो दे रहा हूं, या आप मेरे चैनल पे बस ये सर्च करिए 25 days strategy by VIP GURU G, technician की स्ट्रेटेजी देख लीजिए, चाहे आप चाहे आप ALP की स्ट्रेटेजी देख लीजिए, आपको पता चलेगा। सिलेबस डिस्कशन देख लीजिए टेक्नीशियन का, ALP का। जो बच्चे आज पेपर के बाद बोल रहे होंगे ना, वही सारी बातें पेपर से एक महीने पहले, दो महीने पहले, एक साल पहले बता रखी हैं। जाके देखो तो सही, एक बार देखिए ना, आपको विश्वास ना हो तो आप एक बार जाके चेक करिए। I hope कि आप लोगों को ये बातें समझ आ रही होंगी। गाइज ये जो स्टूडेंट है ना, ये मैंने आज के स्क्रीनशॉट नहीं लगाए हैं, ये आज के नहीं लगाए मैंने स्क्रीनशॉट, और ये बच्चे भी वही बात कर रहे हैं। पहले आप लोगों को लगता था कि ये सब फेक है, अब आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से चीजें हो रही हैं। यहाँ पे जो चीजें हमने दी हैं एनसीईआरटी के लिए, यहाँ पे भी बहुत सारे Students ने thanks बोला है। आप लोग अगर पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। तो गाइज हम लोग पूरी तरीके से रेडी रहेंगे CBT 2 के लिए भी, और आप लोगों के टेक्नीशियन एग्जाम के लिए भी रेडी हैं, और आप लोगों को बेहतरीन तरीके से गाइड कर रहे हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितने Students ने पहले भी बहुत अच्छे से कम समय में पढ़ के सिलेक्शंस लिए हैं, और आप लोग भी बड़ी आसानी से सिलेक्शन ले सकते हैं। बस आप लोगों को क्या करना है, बेहतरीन तरीके से जो चीजें गाइड की जाती हैं उन चीजों को आप लोगों को पढ़ना है, और बाकी देखते रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, टेक केयर। लंबी वीडियो तो होती है, लेकिन मैं आप लोगों को गारंटी दे रहा हूं कि बहुत ज्यादा हेल्पफुल वीडियो होती है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, टेक केयर। टेक्नीशियन वाले स्टूडेंट हो, अगर ग्रुप डी वाले स्टूडेंट हो, तैयारी स्टार्ट करनी है। टेक्नीशियन में भी अभी हार नहीं मान जाना, ये मत सोचना कि पंद्रह दिन ही बचे, बेटे बहुत कुछ हो सकता है। हमने पैंतालीस दिन के अंदर पूरा सिलेबस बिल्कुल जीरो से निपटा दिया, तो अब ये तो बहुत छोटी चीज है जो आप लोग समझ रहे हैं कि नहीं हो पाएगा। हो सब कुछ सकता है, सही गाइड करने वाला हो, सही कंटेंट हो, सब कुछ हो सकता है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, टेक केयर।